किसी भी देश की पुरातन धरोहरें उसकी संस्कृति की परिचायक होती हैं एवं ऐसी धरोहर में उनके निर्माण काल की संस्कृति एवं कला की झलक स्पष्ट होती है। दुनिया की ऐसी सभी धरोहरों की याद एवं उनके संरक्षण के लिए 18 अप्रैल को पूरे विश्व में विश्व धरोहर दिवस मनाया जाता है। आइए देखते हैं विश्व धरोहर दिवस पर हमारे संवाददाता की विशेष खबर। जिले का ऊन गाँव अपनी एक अलग ही पहचान रखता है। यहाँ की पुरातत्व धरोहरों ने इसे अलग पहचान दिला रखी है। जिला मुख्यालय से 19 किलोमीटर दूरी पर पश्चिम की ओर स्थित यह स्थान एक ऐतिहासिक नगरी के नाम से भी प्रसिद्ध है। यहाँ तेरहवीं शताब्दी में बल्लाल नामक राजा ने निन्यानवे मंदिर कुएँ बाबड़ी बनवाई थी, जिसमें से आज भी कुछ मंदिर इतिहास के पन्नों पर सीना ताने अपनी मौजूदगी की दर्शा रही हैं। किंवदंतियों में इसे निर्माण की काशी भी कहा जाता है। मान्यता है कि यहाँ राजा बल्लाल ने सौ मंदिरों के निर्माण का बीड़ा उठाया था, किंतु निन्यानवे मंदिर ही बन पाए। इसी कारण से इस स्थान का ऊन के नाम दिया गया। जहाँ तक इन मंदिरों की बात की जाए तो उस समय की कला के ये बेहतरीन नमूने हैं। न केवल उस समय की कला प्रेम को प्रकट करते हैं, बल्कि इन पर की गई नक्काशियों में उस समय की संस्कृति भी स्पष्ट झलक देखने को मिलती है। इन मंदिरों में हर पत्थर बारीक से बारीक नक्काशियों से भरा पड़ा है। एवं हर मंदिर के निर्माण में अलग अलग निर्माण पद्धति का प्रयोग किया गया है। ग्राम में प्रवेश करते ही ऐसे मंदिरों के दर्शन हो जाते हैं जो बरबस ही हर आगंतुक को अपनी ओर खींच लेते हैं। किंतु वक्त के थपेड़ों की मार एवं अनदेखियों के चलते इतिहास के ये अनूठे नमूने अब जीर्ण शीर्ण होने लगे हैं। इन धरोहरों का यदि समय रहते संरक्षण नहीं किया गया तो इतिहास के अनूठे नमूने एक दिन खुद बिता इतिहास बनकर रह जाएँगे। इन मंदिरों में से कुछ मंदिरों के संरक्षण का जिम्मा पुरातत्व विभाग ने उठाया है, किंतु समय के साथ किए जा रहे ये प्रयास भी नाकाफी साबित हो रहे हैं। Global India TV के लिए महेंद्र गुप्ता की रिपोर्ट।
जैसा कि सब जानते हैं कि ऊन एक पुरातत्वीय नगरी है और यहाँ तेरहवीं शताब्दी के पाषाणी मंदिर विद्यमान है, जिन्होंने इस ऊन को एक अलग ही पहचान दिला कर रखी है। जहाँ तक बात करें हम इस चौबारे डेरे की तो ये भी उस समय की कलाकृति का बहुत बड़ा नमूना है, जहाँ आकर लोग उस समय की कला, संस्कृति को जान और पहचान सकते हैं। अब इस मंदिर की बात करें तो इस मंदिर के भी पिलर वगैरह जीर्ण शीर्ण होने लगे हैं और मंदिर कई स्थानों से जीर्ण शीर्ण होकर टूट रहा है। अब आवश्यकता है इनके संरक्षण की। पुरातत्व विभाग ने कुछ मंदिरों के संरक्षण का जिम्मा संभाला है, किंतु कहीं ना कहीं कुछ कमियों के कारण ये मंदिर जीर्ण शीर्ण होते जा रहे हैं। इसलिए अब अब आवश्यकता बन पड़ी है कि इन मंदिरों का देखरेख और संरक्षण किया जाए। कहीं ऐसा ना हो जाए कि पुरातत्व के मंदिर, पुरातन मंदिर कहीं ना कहीं इतिहास का खुद हिस्सा बनकर रह जाए और बीता हुआ इतिहास बन जाए।